कभी राहुल गांधी से उसकी जाति आपने पूछा है, जो आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी जाति पूछ रहे हैं? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार में जाति आधारित गणना करवाई गई और इस गणना के जो आंकड़े हैं वो भी अब सार्वजनिक हो गए हैं। इस आंकड़े के सार्वजनिक होने के साथ साथ बिहार की राजनीति भी शुरू हो गई है, जहां एक तरफ विपक्ष में खड़ी बीजेपी की सरकार लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर कटाक्ष कर रही है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार पर हमलावर है। बीजेपी का कहना है कि ये जाति आधारित गणना बिल्कुल गलत गणना है, ये सही तरीके से नहीं करवाई गई है। अब इस जाति आधारित गणना को लेकर एक बार फिर से विवाद शुरू हो गया है और इस बार विवाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कभी बेहद करीबी हुआ करते थे सुशील कुमार मोदी ने शुरू किया है। जदयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने नरेंद्र मोदी की जाति को लेकर सवाल उठाया तो बीजेपी ने उनसे ही सवाल कर दिया। बीजेपी के सांसद सुशील कुमार मोदी ने आरोप लगाया कि मुद्दाविहीन विपक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पिछड़ी जाति और उनके माता-पिता की गरीबी का मजाक उड़ा रही है। उनमें सरकार के कल्याणकारी फैसलों पर बात करने की हिम्मत नहीं है। रविवार को जारी बयान में मोदी ने कहा कि जो लोग 9 साल के बाद प्रधानमंत्री की जाति पूछ रहे हैं, उन्होंने कभी राहुल गांधी से उनकी जाति क्यों नहीं पूछी। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि कांग्रेस के पिछड़े समाज के चरण सिंह को प्रधानमंत्री के रूप में संसद का मुंह नहीं देखने दिया और एचडी देवगौड़ा की सरकार ने मात्र 11 महीने में ही गिरा दी। अब कांग्रेस की गोद में बैठे जदयू राजद जैसे क्षेत्रीय दल भी पिछड़े वर्ग से आने वाले नरेंद्र मोदी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। पिछड़े समाज से पहली बार कोई ऐसा व्यक्ति प्रधानमंत्री बना है जो कांग्रेस की कृपा पर निर्भर नहीं है। 9 साल से बिना एक दिन की छुट्टी लिए पिछड़े, अति पिछड़े और दलित समुदाय के करोड़ों गरीबों के लिए काम कर रहा है। क्या इस बात पर बात नहीं होनी चाहिए? वहीं बिहार बीजेपी मनोज शर्मा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जाति के बारे में बिहार सरकार को सत्तारूढ़ दल और जदयू को लोगों में भ्रमण फैलाने का काम बताया। रविवार को जारी बयान में कहा कि जदयू तथ्यहीन बातें कर रही है। भाजपा नेता ने कहा कि जदयू नेताओं में जानकारी की कमी है। आरोप लगाया कि विपक्षी गठबंधन के पास गंभीर और तथ्यात्मक मुद्दे नहीं हैं। ऐसे मुद्दे पर लोगों के बीच में भ्रमण पैदा किया जा रहा है जिसका कोई आधार नहीं है। एक तरफ जहां जदयू के एमएलसी नीरज कुमार ने ये सवाल कर दिया, सवाल उनका था कि जरा बताएं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस जाति से आते हैं।
इस पर बीजेपी के सांसद सुशील कुमार मोदी ने जमकर बरसा है जदयू एमएलसी नीरज कुमार पर और कहा है कि कभी आपने राहुल गांधी से उनकी जात पूछी है क्या? और नौ साल से एक व्यक्ति बिना छुट्टी लिए काम कर रहा है और ऐसे व्यक्ति के कामों की बात आपको करनी चाहिए, ना कि जातियों की बात करनी चाहिए। आज आपने उनकी जाति को पूछकर उनके माता पिता और उनकी गरीबी का मजाक उड़ाया है। कभी आपने इतने दिन सत्ता में बैठे कांग्रेस से पूछा है? कभी आपने ये पूछा है कि राहुल गांधी किस जाति से आते हैं? फिलहाल कल इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.